हेलो एवरीवन, कैसे हो आप लोग? जैसा कि आप लोग जानते हो कि यहाँ पे अपने छोटे छोटे टॉपिक के पूरी सीरीज हमें बनानी है, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री से लेकर के और काफ़ी कुछ केमिकल बॉन्डिंग से लेकर के और भी बहुत सारे छोटे टॉपिक हैं जिससे नॉर्मली क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं, चाहे वो एंट्रेंस की बात करें, चाहे वो NEET की बात करें, चाहे aiims में, चाहे जे डबल एडवांस में। तो बहुत सारे क्वेश्चन यहाँ से नॉर्मली हर साल पूछे जाते हैं। और स्टेबिलिटी को लेकर के बहुत सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं लास्ट टेन ईयर्स में, चाहे वो रेजोनेंस के हो, चाहे रेजोनेंस की बात कर लो, चाहे रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर की बात कर लीजिए, चाहे वो aromaticity को लेकर के बात कर लीजिए, चाहे वो हीट ऑफ हाइड्रोजन से रिलेटेड या कंबक्शन से रिलेटेड, वहाँ भी स्टेबिलिटी का खेल होता है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको स्टेबिलिटी समझ में आना चाहिए, अल्फा कार्बन हाइड्रोजन की स्टेबिलिटी कैसे क्लियर की जाती है वो भी आपको पता होना चाहिए। जब तक आप स्टेबिलिटी का खेल नहीं समझेंगे तब तक बहुत सारे कंपाउंड में, बहुत सारे क्वेश्चन में आपको बहुत प्रॉब्लम आने वाली है। तो बेसिकली स्टेबिलिटी का सबसे मेन फंडा यहाँ से भी कुछ होकर जाता है, जैसे कि आपको बोर्ड के पीछे दिखाई दे रहा होगा aromaticity टॉपिक से, जैसे कि aromatic, anti aromatic, non aromatic बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं किसी कंपाउंड की aromaticity को डिसाइड करने में कि कौन सा कंपाउंड ज़्यादा स्टेबल होता है, कौन सा कंपाउंड कम स्टेबल होता है। वो चीज़ को समझने के लिए हमें ये टॉपिक कुछ वर्बल कंडीशंस हैं इनकी जो फॉलो करनी चाहिए, तभी वो कंपाउंड एरोमेटिक होगा या फिर antiaromatic होगा या फिर नॉन एरोमेटिक होगा। तो वो सारे वर्बल कंडीशन आपको यहाँ पे मैं वन बाय वन करके बताता जाऊँगा। आज वैसे हम नॉर्मल प्रॉब्लम ही करेंगे। नेक्स्ट जो पार्ट टू इसका वीडियो बनेगा उसमें हम एडवांस प्रॉब्लम के डिस्कशन करेंगे जो जनरली NEET और aiims में या फिर जे डबल में पूछे जा चुके हैं पहले, उन सारे प्रॉब्लम को हम पार्ट टू में सीखेंगे। लेकिन आज हम यहाँ पे कॉन्सेप्ट को सीखेंगे कि एक्चुअली कैसे हम एरोमेटिक कंपाउंड चेक करते हैं, कैसे हम antiaromatic कंपाउंड चेक करते हैं, कैसे हम नॉन एरोमेटिक कंपाउंड चेक करते हैं। कुछ होता नहीं है, छोटे से क्राइटेरिया है, कुछ कंडीशंस है, वो आपको पता होनी चाहिए, तभी आप बता पाओगे कौन से कंपाउंड एरोमेटिक होते हैं, कौन से कंपाउंड antiaromatic होते हैं और कौन से कंपाउंड नॉन एरोमेटिक होते हैं। चलिए वन बाय वन डिस्कस कर लेते हैं। जैसे कि यहाँ लिखा हुआ है एरोमेटिक कंपाउंड। एरोमेटिक का मतलब ये होता है aroma, that is a word of coming from aromatic is aroma. Aroma का मतलब होता है बहुत स्वीट स्मेल। ऐसा नहीं कि सारे कंपाउंड स्वीट स्मेल के होते हैं एरोमेटिक कंपाउंड के। जनरली जितने कंपाउंड होते हैं ऐसा देखा जाता है कि जो एरोमेटिक कंपाउंड होते हैं वो स्वीट स्मेल के होते हैं, बहुत अच्छे से जलते हैं, जलने के साथ काला धुआं भी निकालते हैं, ठीक है। तो एरोमेटिक कंपाउंड होते हैं और जो बहुत ही स्वीट स्मेल के होते हैं जनरली वो सारे क्या होते हैं, एरोमेटिक होते हैं। लेकिन उसके लिए एरोमेटिक होने के लिए कुछ कंडीशन है वो फॉलो करना बहुत ज़रूरी है। फर्स्ट पहला बात तो कंपाउंड क्या होना चाहिए, साइक्लिक होना चाहिए। नेक्स्ट जो कंडीशन है साइक्लिक, अभी आपको पता चल जाएगा जब मैं डिजाइन करूंगा, साइक्लिक that is rings होनी चाहिए उसमें पूरी, ठीक है। प्लानर होना चाहिए, S P two hybridization normally planarity को शो करता है, वो भी होना चाहिए। नेक्स्ट वन डीलोकलाइजेशन, इलेक्ट्रॉन को घूमना होना चाहिए। डीलोकलाइजेशन मतलब होता है रिंग में इलेक्ट्रॉन घूमते रहना चाहिए, रेजोनेट रेजोनेट होने चाहिए, ठीक है, कॉन्जुगेशन में हो लेकिन वो जो है अपने रिंग के अंदर होना चाहिए, रेजोनेंस पॉसिबल होना चाहिए। और सबसे लास्ट जो रूल फॉलो होता है बहुत इंपॉर्टेंट रूल, जिसको four n plus two pi electron rule बोलते हैं, जिसको हम नॉर्मली huckle's rule भी बोलते हैं, तो ये भी वैलिड होना चाहिए। जहाँ पे एन एक नॉर्मल इंटीजर है जिसकी वैल्यू होती है एन प्लस जीरो वन टू थ्री से लेकर के इनफाइनाइट तक जाती है, राइट। एक नॉर्मल इंटीजर्स वैल्यू होती है जो हम यहाँ पे पुट करते हैं तो अलग अलग हमको नंबर्स मिलते हैं। कैसे मिलते हैं? अलग अलग पाई इलेक्ट्रॉन्स मिलते हैं। जैसे मान लो एक नॉर्मल सा मैंने स्ट्रक्चर डिजाइन किया, नॉर्मल सा कंपाउंड डिजाइन किया कुछ ऐसा, ये, और यहाँ पे मैंने ये लगा दिया, और यहाँ पे हमने क्या किया, एक प्लस चार्ज लगा दिया, राइट। अब देखो पहली बात तो यहाँ पे कंडीशन आप फुलफिल कराइए तो आपको पता चल जाएगा। First one is goes right now cyclic, हाँ ये साइक्लिक रिंग है, दैट इज रिंग है, ये साइक्लिक है। प्लानर कंपाउंड है, दैट इज, हाँ प्लानर कंपाउंड, ये भी sp2, ये भी sp2 है, ये भी sp2 है, सारे sp2 है, यानी ये कंपाउंड क्या है, प्लानर है। नेक्स्ट वन डीलोकलाइजेशन, इस वैकेंट ऑर्बिटल की वजह से, प्लस चार्ज की वजह से पाई बॉन्ड क्या होगा, डीलोकलाइज होगा, घूमेगा। ये अगर इधर जाएगा तो ये पाई इलेक्ट्रॉन कहाँ चला जाएगा, दिखा देता हूँ आपको घुमा के। मान लीजिए वो डीलोकलाइज होकर के वहाँ चला जाएगा तो प्लस चार्ज कहाँ चला जाएगा, यहाँ पे। ऐसे आप इधर भी घुमा सकते हैं, अगर ये डीलोकलाइज होगा तो ये कहाँ चला जाएगा घूम करके इधर, और ये प्लस चार्ज कहाँ चला जाएगा इधर। इस तरह से ये क्या हो सकता है, डीलोकलाइज भी हो सकता है, यानी कि सर ये भी कंडीशन है। अब लास्ट वाला कंडीशन फॉलो करना चाहिए, राइट। तो अगर हम इस पाई इलेक्ट्रॉन को ब्रेक, ब्रेक करते हैं, right, that is a break from there, ठीक है। अगर हम इसको हम ब्रेक करें तो एक पाई इलेक्ट्रॉन को ब्रेक करने पे कितने इलेक्ट्रॉन रिलीज होने वाले हैं सर, दो इलेक्ट्रॉन्स। एक पाई इलेक्ट्रॉन ब्रेक होगा तो आपके कितने इलेक्ट्रॉन रिलीज होंगे, दो इलेक्ट्रॉन। दैट इज हम यहाँ पे, यहाँ पे मैं बता दे रहा हूँ, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए यहाँ पे एक पाई, पाई, पाई बॉन्ड था, ठीक है, आपने इसको क्या किया, हीट देके ब्रेक कर दिया, ब्रेक दिया तो एक इलेक्ट्रॉन ये वाला फ्री होगा, एक इलेक्ट्रॉन इस एंड का फ्री हो जाएगा, तो दो इलेक्ट्रॉन फ्री हो जाएंगे, यानी दो इलेक्ट्रॉन रिलीज करेगा। अब वो दो इलेक्ट्रॉन इस कंडीशन को फुलफिल करता है नहीं, हम इसका डेटा बना लेते हैं। जैसे कि आपके पास four n plus two pi electron था, क्या था, four n plus two pi electron, right. तो अब क्या करते हैं, एन बराबर एक बार जीरो रख के पुट कर लो, एन एक एन बराबर वन, एक बार टू, एक बार थ्री, ऐसे करके आप एक डेटा आप सीरीज मिल जाएगी, ठीक है। अगर आप एन बराबर जीरो पुट करते हो तो वैल्यू कितनी आती है, टू पाई इलेक्ट्रॉन्स आया। एन बराबर वन पुट करते हो तो four plus, four plus two six pi electrons. अगला पुट कर सकते हो तो कितना आएगा, फोर टू ज़ा एट, एट टू एट प्लस टू कितना आ जाएगा, टेन पाई इलेक्ट्रॉन्स, राइट। इस तरह से नंबर आपके बढ़ते जाएंगे। देखेंगे यहाँ पे चार चार का डिफरेंस आ रहा है, ठीक है, फोर प्लान फोर एंड फोर, इस तरह से आपका चार चार इलेक्ट्रॉन का डिफरेंस आएगा। तो यानी आप जैसे जैसे आप एन की वैल्यू आप देखो यहाँ पे जीरो वन टू थ्री फोर रखे तो आपको एक डेटा मिल रहा है, ठीक है। अब इस कंपाउंड को ब्रेक करने में कितना इलेक्ट्रॉन रिलीज हो रहे हैं, टू, टू पाई इलेक्ट्रॉन्स, यानी वो डेटा क्या इसमें फिट हो रहा है, हाँ सर यहाँ पे टू पाई इलेक्ट्रॉन्स आ रहे हैं, तो यानी कि इसका मतलब ये कंपाउंड क्या है, एरोमेटिक है। ये कंपाउंड क्या है, एरोमेटिक है। पता चल गया, बहुत आसान सा कंडीशन है, आप कंडीशन को अप्लाई करोगे तो आपको पता चल जाएगा कि कौन से कंपाउंड एरोमेटिक होते हैं और कौन से कंपाउंड नॉन एरोमेटिक है। जैसे कि मान लो एक और एग्जांपल हम डिस्कस कर लेते हैं, इसका सबसे फेमस एग्जांपल है आपका बेंजीन, आपने नाम सुना है, बाकी एडवांस प्रॉब्लम हम पार्ट टू में जरूर करेंगे। जैसे कि मान लीजिए मैंने बेंजीन ड्रॉ किया, दैट इज दिस वन, आप देख सकते हैं यहाँ पे बेंजीन बना हुआ है, ठीक है। पहली बात तो ये साइक्लिक है, साइक्लिक रिंग बना हुआ है, ठीक है। दूसरा प्लानर है, S P two, S P two, S P two, S P two, सारे हंड्रेड इसके एस पी टू, ये भी एस पी टू हाइब्रिडाइज है, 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 एस पी टू ये भी हाइब्रिडाइज है, एस पी टू। जिसको हाइब्रिडाइजेशन में अभी भी प्रॉब्लम है वो हाइब्रिडाइजेशन वाला वीडियो जरूर देखें, तभी आपको समझ में आएगा कि क्यों मैं एस पी टू, वहाँ पे एग्जाम्पल भी मैंने बता रखा है। बहुत आसान हो जाता है किसी कंपाउंड का हाइब्रिडेशन निकालना, ठीक है। अगर आप उस वीडियो को देखोगे तो ट्रिक्स मैंने ऐसे इस्तेमाल किए ताकि आप बता पाओगे बहुत आसानी से कि कौन से कंपाउंड का हाइब्रिडेशन कैसे निकाल सकते हैं, ठीक है। बेंजीन का भी मैंने डिस्कस कर, कर चुका हूँ। नेक्स्ट वन आप चेक करोगे डीलोकलाइजेशन। डीलोकलाइजेशन मतलब है पाई बॉन्ड का रिजोनेट करना चाहिए, है ना, रिजोनेंस होना चाहिए, दैट इज कॉन्जुगेटेड है। ये देखो यहाँ पे ऐसे घूमेगा, ये वाला इलेक्ट्रॉन ऐसे घूम के जाएगा, ये वाला पाई बॉन्ड इधर घूम के जाएगा, तो यानी ये आपस में क्या कर रहे हैं, डीलोकलाइज कर रहे हैं, घूम रहे हैं, ठीक है। Next one four n plus two, यानी huckle rule लगाओ।
इसमें कितने इलेक्ट्रॉन है आप देख रहे हो, तीन पाई बॉन्ड है। कितने पाई बॉन्ड है, three pi bond. One pi bond के ब्रेक होने से दो इलेक्ट्रॉन अगर आएंगे तो थ्री पाई बॉन्ड के ब्रेक होने से कितने इलेक्ट्रॉन जनरेट होंगे, जाहिर बात है सिक्स इलेक्ट्रॉन, ठीक है, सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन्स आपके जनरेट हो जाएंगे। कितने, सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन्स। अच्छा, तो सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन जब ब्रेक होंगे तो आप इसमें कोई डेटा ऐसे पुट करो कि जिससे इसमें सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन जनरेट हो जाए। तो सर अभी आपने डेटा लिखा था, पहले लिखा था आपने टू, उसके बाद सिक्स, उसके बाद टेन, उसके बाद फोर्टीन, तो ये सिक्स नंबर आया। उस डेटा में पुट करने पे, वन नंबर को पुट करने पे एन बराबर वन रखोगे तो अब सिक्स सिक्स मिल गया, यानी कि एरोमेटिक कंडीशन में सिक्स आ रहा है और यहाँ भी सिक्स आ रहा है। इसका मतलब ये कंपाउंड क्या है, एरोमेटिक है। इस तरह से आप किसी भी कंपाउंड की aromaticity आप आसानी से कैलकुलेट कर सकते हो। नेक्स्ट वन, अगर मान लीजिए मैंने एक बात कर लेते हैं अपने और एक कंपाउंड और डिस्कस कर लेते हैं छोटा सा, ठीक है, ताकि आप एनायन कंपाउंड का भी आइडिया लगा सको। जैसे कि मैंने कैटायन का तो बता दिया, आपको एनायन के बारे में बता बता दे रहा हूँ, ठीक है। मान लीजिए ये कंपाउंड मैंने लिखा, ठीक है, या मैंने माइनस चार लगा दिया, ठीक है, एक दो इलेक्ट्रॉन बाहर से आ गए, राइट। अब यहाँ भी क्या है, साइक्लिक है, प्लानर है, कॉन्जुगेटेड है। क्यों कॉन्जुगेटेड है sir? Lone pair, that is this one, minus charge, single bond, double bond, single bond, double bond, फिर सिंगल बॉन्ड, लोन पेयर, यानी कि डीलोकलाइजेशन यानी कॉन्जुगेशन में ये सारे एक दूसरे के साथ क्या है, घूम रहे हैं। यहाँ तक की कंडीशन फुलफिल हो गई, बहुत आसान था। डीलोकलाइजेशन का मतलब होता है घूमना, इलेक्ट्रॉन का कॉन्जुगेशन होना। कॉन्जुगेशन के लिए आप रेजोनेंस वाला वीडियो देखो, ठीक है, उसमें मैंने बता रखा है कि कॉन्जुगेशन कैसे होता है और रेजोनेंस की कंडीशन छः की छः मैंने बताई है, कैसे कोई इलेक्ट्रॉन घूमता है। और एक नेक्स्ट वीडियो हम फिर से बनाएंगे कि कितने तरह के रेजोनेंस पॉसिबल हो सकते हैं किसी भी कंपाउंड में, उस पर उससे आपको और क्लियर आ जाएगा, क्लियर आइडिया आ जाएगा कि कैसे कंपाउंड में डीलोकलाइजेशन होता है, राइट। तो यहाँ तक तो फुलफिल हो गई कंडीशन। लास्ट वाली फुलफिल कंडीशन कितने आएगा, यहाँ पे अगर हम ब्रेक करते हैं, देखो यहाँ पे तो दो पाई बॉन्ड है और एक लोन पेयर है। एक लोन पेयर में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं एक्चुअली सर, दो इलेक्ट्रॉन होते हैं। एक लोन पेयर में आपके पास दो इलेक्ट्रॉन होते हैं। उसके लिए भी आप हाइब्रिडेशन का वीडियो देखो। इस पाई बॉन्ड को ब्रेक करोगे दो इलेक्ट्रॉन यहाँ से रिलीज होंगे, इस पाई बॉन्ड के ब्रेक करोगे तो दो इलेक्ट्रॉन यहाँ से रिलीज होंगे। टोटल कितने इलेक्ट्रॉन रिलीज होंगे, टोटल सिक्स इलेक्ट्रॉन रिलीज होंगे। जो सिक्स का डेटा है वो एरोमेटिक कंपाउंड के साथ मैच करता है, जिसकी वजह से ये भी कंपाउंड क्या हो जाएगा, एरोमेटिक हो जाएगा। बेहद आसान है, बहुत ही जनरल सा बेसिक बेसिक्स मैंने एग्जाम्पल बताया, बहुत ज़्यादा ह्यूज एग्जाम्पल नहीं लिए, बहुत ज़्यादा साइक्लिक या पॉलीसाइक्लिक चेंज जैसा मैंने एग्जाम्पल नहीं लिया, वो अपने एडवांस में जरूर करेंगे। उसमें मैं आपको सिखा दूंगा कि एरोमेटिक कैसे कंपाउंड, बड़े कंपाउंड में कैसे पहचानेंगे, ब्रिजिंग कंपाउंड होगा उसमें अगर aromaticity आ जाए तो एरोमेटिक होगा या नहीं होगा, वो चीज़ हम वहाँ पे डिस्कस करेंगे, राइट। तो लेकिन अभी यहाँ पे ये कंपाउंड बना हुआ है, ठीक है, इस कंपाउंड में क्या है, aromaticity आ गई है, यानी कंपाउंड क्या हो जाएगा, एरोमेटिक। एरोमेटिक होने के लिए ये चार कंडीशन आपके पास दी हुई है नॉर्मली, और इन तीनों कंपाउंड में अगर हम स्टेबिलिटी की बात करें, ये चीज़ हमेशा याद रखिए, हमेशा जो एरोमेटिक कंपाउंड होते हैं सबसे ज़्यादा स्टेबल होते हैं, उसके बाद नॉन एरोमेटिक आएगा, और सबसे ज़्यादा अनस्टेबल होते हैं antiaromatic, सबसे कम स्टेबल जो होते हैं वो होता है antiaromatic. सबसे पीछे क्या आ जाएगा आपका, antiaromatic कंपाउंड आएगा, ठीक है। ये कंडीशन आपको हमेशा याद रखनी होगी। नेक्स्ट बात कर लेते हैं, जैसे कि antiaromatic लिखा हुआ है यहाँ पे, ठीक है। तो antiaromatic कंपाउंड की हम बात कर लेते हैं। तो antiaromatic में क्या होता है, वही कुछ कंडीशंस कॉमन रहेंगे, जैसे कि शुरुआत की थ्री, साइक्लिक होना चाहिए, प्लानर होना चाहिए, डीलोकलाइजेशन होना चाहिए। लेकिन यहाँ पे जो रूल लगता है, huckle rule था, यहाँ पे फोर एन पाई इलेक्ट्रॉन्स लगेगा, ठीक है। कैसे करेंगे, मान लो आपके पास कोई एग्जांपल दिया गया, बहुत सिंपल सा जनरल सा एग्जांपल आप देखो, यहाँ पे ये कंपाउंड दिया गया, साइक्लिक है जी सर, साइक्लिक है, planar S P two S P two S P two S P two, ठीक है, प्लेनर भी है, डीलोकलाइजेशन बिल्कुल है, ये वाला बॉन्ड इधर जाएगा तो ये वाला बॉन्ड इधर घूम जाएगा, तो आप अगर इसको सेलेक्ट करोगे तो how to draw this one, draw हो गया, ठीक है, आपने ड्रॉ कर दिया, ये इलेक्ट्रॉन इधर घूमेगा, इलेक्ट्रॉन इधर घूमेगा। अब देखिए यहाँ पे अपना इलेक्ट्रॉन क्या है, फोर एन पाई इलेक्ट्रॉन, यहाँ पे एन की वैल्यू कितनी है, एन बराबर one two three four five six and so on, ठीक है, ऐसे हम बढ़ते जाएंगे। अगर हम इसमें एन की वैल्यू वन रख दें तो फोर पाई इलेक्ट्रॉन्स आ जाएगा, टू रख दें तो एट पाई इलेक्ट्रॉन्स आ जाएगा, थ्री रख दें तो ट्वेल्व पाई इलेक्ट्रॉन्स आ जाएगा, ठीक है। ये तो आप आसानी से मैथमेटिक्स से कैलकुलेट कर सकते हो। एन की वैल्यू मैंने वन से स्टार्ट की, यहाँ पे एन की वैल्यू मैंने जीरो से स्टार्ट की थी, बस इतना ही फर्क था, राइट। अब जरा इस पाई बॉन्ड को ब्रेक करो, how many electron will release there. अगर आप इसको ब्रेक करोगे, जैसे कि यही कंपाउंड है, ठीक है, इस कंपाउंड को आप ब्रेक करो, ये टूटा, ये टूटा, एक पाई बॉन्ड के ब्रेक करने से कितने इलेक्ट्रॉन रिलीज होते हैं सर, दो। यहां से दो इलेक्ट्रॉन आएंगे और यहां से भी क्या आएंगे, दो इलेक्ट्रॉन। तो टोटल कितने इलेक्ट्रॉन रिलीज किया इसने, चार इलेक्ट्रॉन, ठीक है। एक इलेक्ट्रॉन इस एंड से आएगा, एक इलेक्ट्रॉन इस एंड से आएगा, एक इलेक्ट्रॉन इस एंड से आएगा, एक इलेक्ट्रॉन इस टोटल टोटल कितने इलेक्ट्रॉन आपके पास हो गए, फोर। अब देखो इस डेटा में कहीं फोर सेट बैठता है, हाँ सर यहाँ पे आया फोर पाई इलेक्ट्रॉन्स। ये किसकी कंडीशन है, antiaromatic कंडीशन है। इसमें कभी फोर नहीं आएगा, इसमें कभी फोर नहीं आएगा, टू के बाद सीधा सिक्स आएगा, फिर टेन आएगा, फिर फोर्टीन, चार चार का डिफरेंस आएगा। अब यहाँ भी आ रहा है चार चार का डिफरेंस, बट स्टार्टिंग नंबर ही आपका फोर है यहाँ पे। वहाँ पे स्टार्टिंग नंबर क्या था, टू था, यहाँ पे स्टार्टिंग नंबर आपका कितना है, फोर। यही सब शॉर्ट ट्रिक्स है जो आपको बहुत आसानी से कन्वीनियंट बना देती हैं प्रॉब्लम को, अगर आप ये सब चीज़ों को ध्यान में रख के चलोगे, ठीक है। तो फोर पाई इलेक्ट्रॉन्स इसमें है, फोर पाई इलेक्ट्रॉन इसमें डीलोकलाइजेशन, बाकी की सारी कंडीशन फुलफिल है, तो ये कंपाउंड कैसा हो जाएगा, antiaromatic कंपाउंड हो जाएगा। और antiaromatic कंपाउंड क्या होते हैं, काफी अनस्टेबल होते हैं, बहुत अनस्टेबल होते हैं। इन तीनों में आप देखोगे तो सबसे ज्यादा अनस्टेबल जो कंपाउंड होता है वो antiaromatic होता है। नेक्स्ट वन की बात कर लें, जैसे कि बात करते हैं अपने दैट इज दिस वन, ठीक है, इसकी बात कर लेते हैं। इस तरह के कोई कंपाउंड हम डिजाइन करते हैं, सॉरी, जैसे कि मान लीजिए मैं हम antiaromatic कंपाउंड डिजाइन कर रहे हैं, ये वाला कंपाउंड, मान लीजिए यही कंपाउंड था ऐसा, यहाँ माइनस और यहाँ मैंने ये रख दिया, ठीक है। ये भी कंपाउंड चेक कर लेते हैं, इसके लास्ट टाइम हमने प्लस, जैसे ये यही कंपाउंड था सिमिलर वैसा ही वही है, ठीक है, आप देख सकते हो वही सेम कंडीशन है, ये तीनों कंडीशन फुलफिल है एक्चुअली, ठीक है। साइक्लिक है, sp2 हाइब्रिडाइज है, दैट इज अ प्लानर है, और डीलोकलाइजेशन हो रहा है। डीलोकलाइजेशन किसकी वजह से हो रहा है, जो अपने माइनस चार्ज है उसकी वजह से डीलोकलाइजेशन भी हो रहा है। कैसे हो रहा है, आपको चार्ज घुमा के बताया था ना, वैसे यहाँ पे अगर ये इलेक्ट्रॉन्स इधर घूमेंगे इसके, तो ये चीज़ कहाँ घूम जाएगी, इधर। तो कैसा स्ट्रक्चर आप ड्रॉ कर सकते हो, वैसे इसके तीन स्ट्रक्चर ड्रॉ हो जाएंगे। ये वाला इलेक्ट्रॉन घूमेगा इधर तो ये वाला बॉन्ड टर्मिनेट कर जाएगा, that is this one and this one, again will goes to this one and this one. Sorry structure थोड़ा सा गड़बड़ बन गया, फिर से बना देता हूँ, ठीक है, फिर से ड्रॉ कर देता हूँ, रुकिए। जैसे कि कंपाउंड था हमारा, ठीक है, ये वाला डबल बॉन्ड में that is a pi bond convert हो, that is lone pair convert होगा पाई बॉन्ड में, और ये जो है दैट इज ये इधर घूमेगा और ये चीज़ इधर टर्मिनेट हो जाएगी, ठीक है, इलेक्ट्रॉन्स में। तो ये चीज़ कैसे बनेगा, जो लोन पेयर है वो पाई बॉन्ड कंटेन करेगा, ये किस में चला जाएगा, लोन पेयर में कन्वर्ट हो जाएगा। ये चीज़ हमेशा याद रखिए। फिर ठीक है, अगर इस तरह से ब्रेक हो जाएंगे। दूसरा तरीका ऐसे भी हो सकता है इसको ड्रॉ करने का, ठीक है, ऐसे भी, कैसे, ये पाई बॉन्ड और एक यहाँ पे लोन पेयर, तो तीन तरह के टोटल ड्राइंग स्ट्रक्चर हो गए। आप जैसे इलेक्ट्रॉन को इधर घुमा रहे हो, ये चीज़ इधर घूम गई, इलेक्ट्रॉन इधर घूम जाएगा तो ये पाई बॉन्ड कहाँ चला जाएगा, इसका इलेक्ट्रॉन दूसरी तरफ चला जाएगा, दूसरी साइड चला जाएगा। तो ये भी क्या है, साइक्लिक कंडीशन को फुलफिल कर रहा है, डीलोकलाइजेशन हो रहा है, सारी चीज़ें वही हैं। अब यहाँ पे आप इलेक्ट्रॉन को देखो, एक पाई बॉन्ड को ब्रेक करोगे, इस पाई बॉन्ड को अगर आपने ब्रेक किया तो कितने इलेक्ट्रॉन रिलीज करेगा, दो इलेक्ट्रॉन। यहाँ पे एक लोन पेयर है, एक लोन पेयर में ये माइनस चार्ज है ना, एक लोन पेयर है एक्चुअली, तो एक माइनस चार्ज कितने लोन पेयर को कंटेन करता है, दो, दो इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन्स कंटेन करता है, एक लोन पेयर दो इलेक्ट्रॉन कंटेन करता है। तो दोनों को जब ऐड करोगे तो टू इलेक्ट्रॉन यहाँ से और टू इलेक्ट्रॉन यहाँ से, टोटल कितने हो गए, फोर इलेक्ट्रॉन हो गए। कितने इलेक्ट्रॉन हो गए एग्जैक्टली, फोर इलेक्ट्रॉन। और antiaromatic में कितने इलेक्ट्रॉन यहाँ पे दिया है, फोर इलेक्ट्रॉन्स, यानी फोर पाई इलेक्ट्रॉन्स दिया हुआ है एक्चुअली। तो how many electron will generated is there, four pi electrons. और ये कंडीशन किसकी है, antiaromatic कंपाउंड, तो ये भी कंपाउंड क्या हो जाएगा आपका, antiaromatic हो जाएगा। तो इस तरह से ये सारी जो कंडीशन है ये कंपाउंड की स्टेबिलिटी को बताते हैं कि कौन से कंपाउंड कितने स्टेबल होते हैं। जो एरोमेटिक होता है बहुत स्टेबल होता है, उसके बाद antiaromatic, antiaromatic condition आपको पता है, ये सारी कंडीशन antiaromatic होती है। और एरोमेटिक कंपाउंड का ये काफ़ी खासा रूल लगता है, ये रूल से काफ़ी आप जल्दी आसानी से कंपनसेट कर सकते हो, क्योंकि ये सारी कंडीशन दोनों में तकरीबन करीबन कॉमन है, ठीक है। Cyclic, cyclic, planar, planar, delocalization and delocalization. Next one, four n plus two pi electron, that is goes right now Huckel's rule इसको बोलते हैं, इसको four n pi electrons rule बोलते हैं, ठीक है। यहाँ तक सारी कंडीशन आपकी कॉमन होती है, बस यहाँ से रूल आपका चेंज हो जाता है। यहाँ पे नंबर सिस्टम से आप अटेंड कर सकते हो, एन बराबर zero one two three four five six and so on, तो आपका नंबर अलग आता है। यहाँ पे, यहाँ पे चार चार का डिफरेंस आता है, स्टार्टिंग नंबर टू से होता है, टू फोर टेन, ठीक है। लेकिन यहाँ पे आपका कैसे स्टार्ट होता है, फोर से, एट से, फोर एट ट्वेल्व ऐसे बढ़ता चला जाएगा। तो आप इलेक्ट्रॉन कैलकुलेट कर लो, एक पाई बॉन्ड के ब्रेक करने से दो इलेक्ट्रॉन रिलीज होते हैं, एक लोन पेयर में दो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, आप उनको दोनों को ऐड कर सकते हो आसानी से, antiaromatic कंपाउंड चूज कर सकते हो। nonaromatic को पहचानना बहुत आसान होता है, जो कंपाउंड एरोमेटिक नहीं होंगे ना तो antiaromatic होंगे, तो बेसिकली क्या होंगे, nonaromatic होंगे। फेल्स, ये चा, चारों क्राइटेरिया में से, चारों क्राइटेरिया जो आपने दिए उसमें से कोई एक ही फेल होगा, फेल एनी वन लिखा हुआ है, fail any one of the given four criteria, कोई एक इसमें से लागू नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो इसमें से जो भी कंपाउंड antiaromatic या एरोमेटिक नहीं है तो जनरली क्या होते हैं, सारे nonaromatic होते हैं। तो चलिए मैं बात कर लेता हूँ कैसे इसको पहचानना बेहद आसान होता है। प्रॉब्लम आज हम कम लगाएंगे, केवल कॉन्सेप्ट पे ही देखेंगे और प्रॉब्लम नेक्स्ट वीडियो में जरूर हम एडवांस प्रॉब्लम पे जाएंगे। जैसे कि मान लीजिए मैंने कंपाउंड बनाया कुछ ऐसा, ठीक है, ये कंपाउंड में रूल ही नहीं लग रहा है, ठीक है, आप इलेक्ट्रॉन को तो ब्रेक कर लोगे, ठीक है, लेकिन इसमें कोई रूल नहीं लग रहा है, ठीक है। ये साइक्लिक है क्या, ये sp3 है, ये sp3 है, साइक्लिक तो बना रखा है लेकिन प्लानर नहीं है, इसमें से कोई एक ही क्राइटेरिया मिस आउट हो गया। डीलोकलाइजेशन है क्या, डीलोकलाइजेशन भी नहीं है, कुछ भी नहीं हो रहा है, तो ये इन कंडीशन को फुलफिल नहीं कर रहे एक भी। तो जब ये ना तो एरोमेटिक को डिसाइड करे ना तो antiaromatic को डिसाइड करे, तो ये क्या चीज़ बता देगा, ये सीधा सीधा कंपाउंड क्या हो जाएगा, नॉन एरोमेटिक हो जाएगा। क्या हो जाएगा, नॉन एरोमेटिक हो जाएगा। देखो इसमें डीलोकलाइजेशन नहीं है, ये cyclic cyclic ring ring link जो है आपका साइकिल जरूर है, लेकिन ये यहाँ पे sp3 है और यहाँ पे ये कंपाउंड कैसा कंटेन करता है, sp3 है। ये कंपाउंड क्या होता है, sp2, यानी प्लानरिटी क्या हो जाएगी, चेंज हो जाएगी, बदल जाएगी, ठीक है। और दूसरा इसमें तो डीलोकलाइजेशन पॉसिबल नहीं है, डीलोकलाइजेशन नहीं है तो aromaticity का कॉन्सेप्ट ही नहीं लगेगा, तो ये कंपाउंड क्या हो जाएगा, नॉन एरोमेटिक हो जाएगा। जैसे इसकी बात कर लें तो हम ये कंपाउंड, ये भी क्या हो जाएगा, नॉन एरोमेटिक, डीलोकलाइजेशन नहीं है। ये कंपाउंड की बात कर लें, सॉरी इस तरह के कंपाउंड अगर, ठीक है, एक सेकेंड, मान लीजिए हमने एक कंपाउंड डिजाइन किया, ये एक ऐसा कंपाउंड होगा, नॉन एरोमेटिक होगा। नेक्स्ट वाले की बात कर लेते हैं अगेन, ठीक है, जैसे कि अगेन दूसरा क्वेश्चन हम डिजाइन करें एंड दिस वन, ठीक है, ये कंपाउंड, तो ये ये भी क्या हो जाएगा, नॉन एरोमेटिक हो जाएगा। क्यों? क्योंकि सर ये साइक्लिक नहीं है, ठीक है, ये कंपाउंड साइक्लिक है, साइक्लिक दिखाई दे रहा है, ये रिंग क्या, रिंग क्लोज नहीं है, ठीक है, है तो कॉन्जुगेशन में, लेकिन इसमें से एक रूल क्या है, मिस आउट हो गया, मिस्ड हो गया, राइट। तो ये कंपाउंड क्या हो जाएगा, अगेन नॉन एरोमेटिक। हालांकि इसमें रेजोनेंस हो रहा है, अगर आप इसको पकड़ के खींच दोगे तो एक नॉर्मल चेन बन जाएगी, लेकिन ये फिर भी क्या है, नॉन एरोमेटिक होता है। ये कैसा कंपाउंड है, नॉन एरोमेटिक है, सॉरी, ठीक है, ये कट गया, ठीक है। तो ये कैसे कंपाउंड होते हैं, नॉन एरोमेटिक। पहचानना बेहद आसान होता है, आपको रूल अगर पता है तो आप आसानी से anti aromatic, aromatic and non aromatic आसानी से पहचान जाते हो। नॉर्मली क्वेश्चन इस पे आते हैं, कौन से कंपाउंड एरोमेटिक होते हैं, कौन से एंटी antiaromatic होते हैं, और बहुत सारे क्वेश्चन, एक अगला कॉन्सेप्ट जो आता है इसमें एनुलिन का, एनुलिन से भी पूछे जाते हैं। कई ऐसे कंपाउंड आपको देखने को मिलेंगे जब मैं प्रॉब्लम्स कराऊंगा तो जिनमें डीलोकलाइजेशन होगा, इलेक्ट्रॉन्स के रूल भी फॉलो होंगे, बट उनकी प्लानरिटी बदल जाती है, रिपल्सन की वजह से उनकी प्लानरिटी चेंज हो जाती है। ड्यूरिंग द इलेक्ट्रॉन क्लाउड के रिपल्सन होते हैं तो मॉलिक्यूल प्लेन प्लेन जैसे दिखेंगे आपको प्लेन जैसे, लेकिन क्या होता है रिपल्सन की वजह से वो अपनी प्लेनरिटी बदल जाएंगे। तो प्लेनरिटी जब चेंज हो जाएगी तो उनकी स्टेबिलिटी भी क्या हो जाती है, बदल जाती है। तो ये भी खासा ध्यान रखना होता है। जनरली non aromatic non planar ही होते हैं। अगर प्लेनरिटी चेंज हुआ तो कहाँ जाने वाले हैं, अगले ही कंपाउंड में जाएंगे, वो जनरली क्या हो जाएंगे, नॉन एरोमेटिक हो जाएंगे। जहाँ कंपाउंड की प्लेनरिटी बदला, जहाँ पे चेंज हुआ नॉन एरोमेटिक कंपाउंड का जरूर फिनोमिना जनरेट हो जाएगा अपने आप। और नॉर्मली जो antiaromatic है, एरोमेटिक है, उनके लिए यही कॉन्सेप्ट आप इस्तेमाल करोगे। एंड एक आप एक दो क्वेश्चन जो मैंने जनरल क्वेश्चन बताए थे वही आपको करना है। और उसके बाद हम एडवांस प्रॉब्लम में जब जाएंगे तो वहाँ आपको बहुत सारा मैं प्रॉब्लम सॉल्व कराऊंगा, तो आप उसके एप्लीकेशन देखोगे तो आपको पता चल जाएगा कि कौन से कंपाउंड एरोमेटिक हैं, कौन से कंपाउंड antiaromatic हैं, कौन से कंपाउंड नॉन एरोमेटिक को आ, को बिलोंग करते हैं, ठीक है। बहुत सारे क्वेश्चन आ चुके हैं NEET और जे डबल ई क्वेश्चन में, यहाँ से यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, बहुत सारे एंट्रेंस में, बहुत सारे एग्जाम में भी पूछे जा चुके हैं। तो आपको वन बाई वन में सारे प्रॉब्लम कराऊंगा वहाँ पर एडवांस लेवल पे। फर्स्ट ऑफ ऑल पहले आप ये कॉन्सेप्ट को समझिए, उसके बाद हम नेक्स्ट सेशन में जब वीडियो बनाएंगे तो उसको ज़रूर मैं समझाऊंगा, पार्ट टू होगा और उसमें केवल केवल एडवांस प्रॉब्लम ही होंगे, ठीक है। तो आज का लेक्चर हम यहीं पे कंप्लीट करते हैं, तब तक के लिए bye bye and take care.